हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का एक और नए मेडिसिन रिव्यू के इस वीडियो में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे Meftal spas drop के बारे में। जानेंगे इस ड्रॉप के क्या क्या यूजेज हैं, बेनिफिट्स हैं, प्रिकॉशंस हैं और इससे क्या क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। दोस्तों, ये सभी बातें जानने के लिए इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे कि इन फ्यूचर आगे आने वाले सभी नए और लेटेस्ट वीडियो आपको मिलते रहें। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लास्ट में लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। दोस्तों, Meftal spas drop BlueCross laboratory का बेस्ट ब्रांड है, जिसकी प्राइस की अगर बात करें दोस्तों तो चवालीस रुपये में ईजिली आपको आपके एरिया में किसी भी फार्मेसी स्टोर से ये मिल जाता है, जो कि 10 एम एल की पैकिंग में आता है। और इसका कंटेंट होता है Dicyclomine 10 एम जी की मात्रा में, और इसके साथ साथ इसमें Simethicone होता है 40 एम जी की मात्रा में। तो इस तरह से ये इसका कंटेंट रहता है ड्रॉप का। इसका यूज़ आप डॉक्टर की सलाह के अनुसार ही करें। दोस्तों, ये ड्रॉप आपको डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पर सभी मेडिकल स्टोर पर ईजिली मिल जाता है। Meftal spas drop एक एंटी स्पास्मोडिक मेडिसिन है, जिसका यूज़ आंतों से जुड़ी बीमारियों और पेट दर्द के उपचार में किया जाता है। इसे छोटे बच्चों में ही प्रयोग में लिया जाता है, जैसे कि यदि किसी बच्चे को इरिटेबल बॉल सिंड्रोम की प्रॉब्लम्स है, एब्डोमिनल पेन है, यानी कि पेट में निचले भाग में दर्द की शिकायत लग रही है, तब ये काफ़ी असरदार ड्रॉप है। इसके साथ साथ ही यदि किसी छोटे बच्चे में ब्लॉटिंग की प्रॉब्लम हो रही है, पेट में मरोड़ आ रही है, गैस बन रही है, बहुत ज़्यादा एसिडिटी हो रही है, पेट में कोई इन्फेक्शन हो गया है, तब ऐसी सभी कंडीशंस में ये बहुत ही ज़्यादा लाभदायक ड्रॉप है। इस ड्रॉप में होने वाला Dicyclomine एक एंटी स्पास्मोडिक एजेंट है, जो आपके बच्चे के पेट और गट यानी कि बच्चे की आंत की मांसपेशियों को रिलैक्स करती है और मांसपेशियों में अचानक होने वाले स्पास्म, जिसे आप संकुचन कह सकते हो, उसे रोकती है, जिससे पेट में ऐंठन और होने वाले दर्द से राहत मिलती है। और Simethicone एक एंटीफोमिंग दवा है जो गैस पास करने में मदद करता है और गैस से बनने वाले बुलबुलों को ख़त्म कर देता है। आपको आईबीएस यानी इरिटेबल बॉल सिंड्रोम के कारण दस्त, सूजन, क्लॉटिंग, पेट फूलना और पेट दर्द की शिकायत हो रही है, तब ये ड्रॉप आपके बच्चे को काफ़ी हद तक आराम दिलाता है। तो हम कह सकते हैं कि Meftal spas drop लगभग लगभग पेट की सभी तरह की प्रॉब्लम्स को ठीक कर देता है। दोस्तों, बात कर लेते हैं कुछ सावधानी के बारे में, क्या सावधानी रखनी चाहिए इसको इस्तेमाल करते समय। बच्चे को जब आप इसका यूज़ करा रहे हैं तो बच्चे को किसी भी तरह की एलर्जी है, पेट में कोई गड़बड़ी है, उसको जन्म से कोई दोष है या फिर लीवर या किडनी डिजीज़ है, तब ऐसी सभी कंडीशन में इसका यूज़ करने से पहले आप अपने डॉक्टर से एक बार सलाह ज़रूर कर लें, डॉक्टर से मिलें। उसके बाद जैसा भी आपके डॉक्टर आपको बताते हैं उसी तरह से आप अपने बच्चे को इसका इस्तेमाल कराएं। तो आप वीडियो में जान लेते हैं इसकी डोज़ के बारे में, क्या इसकी डोज़ रहती है डॉक्टर के प्रेस्क्रिप्शन के अनुसार।
दोस्तों डोज की अगर बात करें तो बच्चों में से 2.5 ml सुबह तथा 2.5 ml शाम में लेने की सलाह दी जाती है। अलग अलग पेशेंट जो बच्चे होते हैं और उनकी कंडीशन पर डिपेंड करता है कि वास्तव में उनका डोज क्या होगा। तो जितना और जैसे आपके डॉक्टर ने बताया है वैसे ही आप इसका यूज़ करें। दोस्तों जान लेते हैं Meftal spas drop से होने वाले कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट के बारे में। अगर किसी बच्चे को होते हैं तो वो क्या हो सकते हैं। बच्चे में सुस्ती आना, डकारें आना, भूख की कमी होना, घबराहट होना और दस्त भी लग सकते हैं। वैसे तो ये जो साइड इफ़ेक्ट हैं कुछ समय के लिए ही रहते हैं और कुछ समय बाद ये खुद ही ठीक हो जाते हैं। अगर आपको इसके अलावा भी कोई अदर साइड इफ़ेक्ट लगे तो आप इसका यूज़ बंद करके अपने डॉक्टर से मिलें और प्रॉपर और डॉक्टर से मिलने के बाद बच्चे को प्रॉपर ट्रीटमेंट दिलाएं। दोस्तों वीडियो के लास्ट में आपको दिखा देते हैं किस तरह से ये ड्रॉप आपको इसके अंदर देखने को मिल जाता है। तो दोस्तों आप यहाँ देख सकते हैं प्लास्टिक पैकिंग में दिया हुआ ड्रॉप है, काफ़ी अच्छा और सेफ पैकिंग की हुई है। इसके साथ आपको मिलता है ड्रॉपर, जिसकी मदद से आप आसानी से अपने बच्चे को पिला सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद है आज का ये Meftal spas drop का वीडियो आपको पसंद आया होगा। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया है तो इसे एक लाइक ज़रूर से कर दें। साथ ही चैनल पर नए हैं और वीडियो देखने के बाद अभी भी आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं। मिलते हैं आपसे हमारी अगली वीडियो में इसी तरह की नई मेडिसिन की जानकारी के साथ। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, धन्यवाद।